Hello everyone, myself Meenakshi, your Hindi teacher और आज हम स्वर और उनकी मात्राओं के बारे में पढ़ेंगे। स्वरों को दो तरह से बोला जाता है, स्वतंत्र रूप से तथा व्यंजनों के साथ मिलाकर। व्यंजनों के साथ मिलाकर लिखे जाने वाले स्वरों के चिन्हों को ही मात्राएँ कहते हैं। क्योंकि अस्वर प्रत्येक व्यंजन में मिला हुआ होता है, अतः अस्वर के लिए अलग से कोई मात्रा चिन्ह नहीं है। जैसे घर, कमल, शलगम। अब यहाँ अ की मात्रा वाले कुछ शब्द दिए गए हैं, जैसे अब, अटल, अदरक, कल, मटर, सरगम, गज, कलम, कटहल, अमर, अमन, अचकन, घट, रबड़, शरबत, चल, सड़क, थर्मस, असर, अक्षत, अजगर, फल, शहद, बर्तन, अजय, अक्षय, अरहर, दस, भवन, अमरस। अब नीचे दिए गए चित्रों के आपको नाम बताने हैं। पहला चित्र किसका है? घर। दूसरा बस। फिर उसके बाद मटर। मटर का चित्र कहाँ है? उसके बाद है बटन। बटन का चित्र कहाँ है? उसके बाद कलश, नल। अब हम अ की मात्रा वाले वाक्य पढ़ेंगे।
बस आई। रजत अब इधर आ। बस आ गई। बस पर चढ़। अब उतर, घर चल। सड़क पर इधर उधर न चल। सड़क पर एक ओर चल।
आ की मात्रा। आ की मात्रा में व्यंजन के बाद एक सीधी रेखा लगाई जाती है, जैसे आम, आसन, हाथ, नाक, कान, बाल, इसके और अन्य उदाहरण हैं आप, आन, आलस, पाठ, बाजा, चावल, आज, आय, आश्रय, चार, माथा, बादल, आग, आयत, आश्रम, सात, खाना, गाजर, आठ, आदर, आहट, डाल, माला, झालर, आम, आपस, आजकल, दाल, तारा और पालक। अब दिए गए शब्दों में आ की मात्रा लगाओ। पहला है जल। जल में आ की मात्रा लगाएँगे तो क्या बनेगा? जाला। उसके बाद है मल। मल में आ की मात्रा लगाएँगे तो माला। उसके बाद कल। कल में आ की मात्रा काला। नल। नल में आ की मात्रा नाला। अब हम आ की मात्रा से संबंधित वाक्य पढ़ेंगे। दावत।
तारा और मानव आओ, आज दावत खाओ। राजमा चावल और रायता खाओ। पालक का साग और सलाद खाओ। गाजर का गरम गरम हलवा खाओ। वाह वाह, शानदार दावत।